Hello and good evening everyone. जैसे कि आपको पता है भाई, अपनी Doubtnut की क्लास में हम सीरीज चला रहे थे do and die series, okay. तो उसी सीरीज का भाई नेक्स्ट लेक्चर लेके आ गए हैं। हमने कल किया था क्या, इंपॉर्टेंट डायग्राम्स, और उस इंपॉर्टेंट डायग्राम्स में इलेवेंथ क्लास के ऑलमोस्ट सारे डायग्राम्स कवर हो चुके थे। तो हमने कहा था कि भाई जो एक रह गया था अपना, तो मुझे याद है नेफ्रॉन वाला रह गया था, वो वाला आज कवर करेंगे। और ट्वेल्थ क्लास के बहुत ही इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं, ओके, जिनका लेबलिंग के ऊपर भाई क्वेश्चन आता है एग्जाम में, तो आज हम वाले क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। तो आपको सारे डायग्राम्स जो है भाई ध्यान से देखने हैं, ओके। और जैसे कि पता है भाई क्विज भी होगी, तो क्विज के क्वेश्चंस भी डायग्राम से ही आएंगे। हम थोड़ा पहले ही हिंट दे देंगे भाई कि क्विज के क्वेश्चन कहाँ से हैं, तो उस चीज को भी आपको ध्यान रखना है, ओके। तो स्टार्ट करते हैं भाई आज के अपने पहले डायग्राम से। चलो ये रहा, सबसे पहले आ गया हमारा नेफ्रॉन का डायग्राम, ठीक है। तो ये हमारा रह गया था, इसको कवर करना था। तो सबसे पहले भाई ये देखो, पहले तो ये है क्या, ये वाला जो अपना यहाँ पे आपको दो चीजें दिख रही हैं, एक तो येलो कलर का स्ट्रक्चर है और एक रेड कलर का स्ट्रक्चर है, ओके। तो येलो वाला तो जो है ये है भाई नेफ्रॉन, एक मिनट रुको, इसको पेन ले लेते हैं। चलो, तो ये येलो वाला है ये तो है भाई नेफ्रॉन, ओके। और जो अपना ये रेड वाला है, ये रेड वाला क्या है भाई, ये ब्लड कैपिलरीज का बेसिकली स्ट्रक्चर है जिसने नेफ्रॉन को सराउंड कर रखा है। अब हमें पता है कि भाई कोई भी ऑर्गन हो उसको क्या चाहिए, उसको ऑक्सीजन चाहिए काम करने के लिए। अब ऑक्सीजन चाहिए तो वो कौन देगा, जाहिर सी बात है भाई कैपिलरीज होंगे ना, उसके पास ब्लड वेसल्स होंगी जो उसको ऑक्सीजन ला के देंगी, फिर वो उससे ऑक्सीजन लेके रेस्पिरेशन करेगा, एटीपी बनाएगा, काम करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो भाई, ये है अपना अफरेंट आर्टेरियोल, ओके। अब नेफ्रॉन का अगर किसी को फंक्शन नहीं पता, वैसे तो भाई नीट की क्लास है तो इतना तो सबने पढ़ ही लिया है। नेफ्रॉन क्या करता है, यूरिन फॉर्मेशन में या बेसिकली ब्लड फिल्ट्रेशन, तो हम यहाँ पे ब्लड फिल्ट्रेशन, ब्लड फिल्ट्रेशन लिखते हैं, वो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो ये आ गया यहाँ पे भाई, इसका काम क्या है, ब्लड फिल्ट्रेशन। कोई दिक्कत? चलो आगे आते हैं। तो सबसे पहले अफरेंट आर्टियोल, अफरेंट मतलब कि भाई ये ब्लड लेके आती है, ये लेके आई ब्लड, ओके। अब यहाँ पे जो पूरा स्ट्रक्चर बन रहा है, इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, इसको देख लेते हैं। ये होता है अपना ग्लोमेरुलस, ओके। तो ये जो नेटवर्क सा बन रहा है, बेसिकली गुच्छा सा बन रहा है, किसका, अफरेंट आर्टियोल। देखो यहाँ पे जाके डिवाइड हो रही हैं और बहुत ही क्या बना रही है, बेसिकली एक वेसल्स का या कैपिलरीज का गुच्छा बना रही है। इसको हम क्या कहते हैं भाई, ग्लोमेरुलस कहते हैं, ओके। अब यहाँ पे ही बेसिकली पूरा फिल्ट्रेशन वाला प्रोसेस होता है। जो अपना बेसिकली वेस्ट होता है वो यहाँ से इन वेसल्स से आ जाता है कहाँ पे, इस कप शेप स्ट्रक्चर में, ओके। और यहाँ से अपना फिल्टर ब्लड, ब्लड जो है वो चले जाता है। इस वाली वेन को हम क्या कहते हैं, इफरेंट आर्ट्रियोल।
तो आपको ये भी याद रखना है। ओके, और ये जो कप शेप स्ट्रक्चर है इसको हम कहते हैं बोमन्स कैप्सूल। तो अपना जो नेक्स्ट लेबल है वो देखो ये आ गया बोमन्स कैप्सूल। ओके, अब एग्जाम में भाई ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि मैंने कल भी क्विज में क्वेश्चन पूछा था कि जो अपना मेल्पीजियन कॉप्सल होता है उसके अंदर कौन-कौन से दो स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। तो यहाँ पे देखो ये जो ग्लोमेरुलस होता है और बोमन्स कैप्सूल, ओके, ये दोनों मिलके भाई बनाते हैं क्या, मेल्पीजियन, मेल्पीजियन बॉडी। ठीक है, इसको आप बॉडी कह सकते हैं, आप इसको कॉर्प्यूसल्स भी कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, दोनों नाम ठीक है। एग्जाम में पूछेगा और प्रीवियस ईयर में देखेंगे तो भाई ये आया भी हुआ है, ये डायग्राम भी आया हुआ है। ठीक है, इतना सा डायग्राम दे देते हैं और पूछते हैं कि ये दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं। इजी है। आगे नेक्स्ट पे मूव करते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे अपना क्या आ गया, ये मेल्पीजियन बॉडी के बारे में आपको बता दिया है। ओके, आगे देखो भाई हेनलेस लूप। अब ये वाला जो पोर्शन होता है अपना, कौन सा, ये वाला जो पोर्शन है ये होता है Henle's loop. Okay, Henle's loop क्यों कहते हैं भाई, साइंटिस्ट के नाम पे चीजें पड़ती है। अब हम जो काम करेंगे हमारे नाम पे नहीं, उसका नाम नहीं रखा जाएगा तो थोड़ा बुरा लगता है। तो एक साइंटिस्ट थे हेनले, उसको उन्होंने इसको डिस्कवर किया था, ठीक है, उसका स्ट्रक्चर स्टडी करा था, इसलिए उनके नाम पे रख दिया क्या इसका नाम, हेनलेस लूप। ओके, इसको हम अगर इसका हम वो देखें, स्ट्रक्चर देखें तो कैसा होता है, हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर होता है। आपने देखा होगा कि भाई आपकी मम्मी के पास एक हेयर पिन होती है कुछ इस तरीके की होती है ना, तो उसका भी स्ट्रक्चर कैसा है, ऐसा ही है। तो उसको हम हेयर पिन भी कह सकते हैं, हेयर पिन स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं। तो आपको ये याद रखना है। ओके, एग्जाम में पूछेगा कि भाई हेयर पिन जैसा स्ट्रक्चर जो है वो किसका होता है, या लूप ऑफ हेनले जो है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो हेयर पिन की तरह होता है। अब यहाँ पे भाई ये जो पोर्शन है, ये वाला लिम्ब जो है ये नीचे जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा भाई, डिसेंडिंग लिम्ब। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही ईजी है। ओके, आगे देखो भाई, अब यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला बगल वाला जो है, यानी कि इसका ये वाला, ये ऊपर आ रहा है, यानी कि किडनी में ऊपर आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, असेंड कर रहा है, असेंडिंग लिम्ब हो जाएगा। इजी है। अब ऊपर आ जाओ, थोड़ा और आ जाओ, ये वाला जो पोर्शन होता है अपना, ये होता है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, डीसीटी। इसके ऊपर आपको ये वाला पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, विजिबल है, बहुत अच्छे से विजिबल है। तो जो वो वाला पोर्शन होता है अपना, वो है पीसीटी, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। अब देखो ये स्टार्टिंग में आई थी, है ना, लूप ऑफ हेनले ये रहा, ये स्टार्टिंग में था, इसलिए इसको क्या कह दिया, प्रॉक्सिमल कह दिया, P for proximal. Okay, proximal convoluted, ये बाद में आया इसलिए डी फॉर डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड।
कोई दिक्कत ही नहीं है, बहुत ईजी है। आगे जाते हैं, लास्ट जो है अपना भाई, अब आ गया यहाँ पे देखो ये प्रॉक्सिमल दिखा दिया हमने। चलो लास्ट अपना आ गया, डिस्टल भी हो गया है। अब है जो ये वाला पूरा डक्ट आपका है यहाँ पे, ये होता है कलेक्टिंग डक्ट। इसमें देखो बहुत सारे डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स जो होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं ये ओपन कर रहा है, ऐसे ही दूसरा नेफ्रॉन यहाँ पे होगा तो उसका भी डीसीटी यहाँ पे ओपन करेगा। तो कलेक्टिंग डक्ट क्यों बोला है भाई? क्योंकि बहुत सारे नेफ्रॉन्स के डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स जो हैं इस डक्ट में ओपन करते हैं। ओके, इसलिए इसको क्या कह दिया, कलेक्टिंग डक्ट कह दिया। ओके, तो ये हो गया अपना पूरा नेफ्रॉन का डायग्राम और उसका अच्छे से एक्सप्लेनेशन। क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं भाई ये हमने बता दिया है। क्विज का क्वेश्चन इसमें से है या नहीं पता लग जाएगा आगे, आपको ध्यान देना है भाई, ठीक है। चलो आगे आते हैं भाई। अब यहाँ पे हम आ गए हैं ट्वेल्थ क्लास पे। एक डायग्राम इलेवेंथ क्लास का है तो क्विज के बाद हम कवर कर लेंगे। ट्वेल्थ क्लास के कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हैं और डायग्राम देख के ही समझ में आ गया होगा कौन सा चैप्टर है भाई ये अपना, sexual reproduction in flowering plants. Okay, तो सबसे पहले ये जो डायग्राम है अपना, ये है एंथर का टीएस। आपको डायग्राम देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि भाई किसका डायग्राम है, ये एंथर का टीएस है। अब यहाँ पे इसकी वॉल्स दिखा रखी है, ये इसको एनलार्ज कर दिया है। तो सबसे पहले बात करें, ठीक है, सबसे आउटर मोस्ट वॉल कौन सी कौन सी होती है भाई, तो ये होती है एपिडर्मिस। एपिडर्मिस का काम क्या होता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। ओके, उसके बाद कौन सी आती है भाई, यहाँ पे ये अंदर वाली, ये वाली, ये होती है एंडोथीसियम। अब देखो ये सीक्वेंस एग्जाम में पूछ लेता है कि आउटर मोस्ट कौन सी है, उसके बाद कौन सी आती है, फिर कौन सी लेयर आती है। तो ये सारी चीजें जब आप डायग्राम से देख लेते हैं तो बहुत इजी हो जाता है। ये हो गया अपना मिडल लेयर, ओके, उसके बाद आती है मिडल लेयर, और ये दो से तीन लेयर की बनी होती है। और सबसे इनर मोस्ट आप ये देख रहे हैं, ये सबसे इनर मोस्ट जो है ये होती है टेपेटम। और फाइनली उसके अंदर क्या प्रेजेंट है यहाँ पे, ये है अपने पोलन ग्रेन्स। ओके, ये आप कह सकते हैं भाई ये क्या है, माइक्रोस्पोर मदर सेल, तो इसको हम एमएमसी लिख देते हैं। इन्हीं सेल्स में, ठीक है, ये कैसे होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं। इन्हीं सेल में मियोसिस होता है, इन्हीं सेल में क्या होता है, मियोसिस होता है। तो भाई हमें क्या मिल जाता है यहाँ पे, हमें मिल जाते हैं पोलन ग्रेन्स। हमें यहाँ पे मिल गए भाई पोलन, इसको यहाँ पे लिख दो, पोलन्स मिल गए। तो जैसे कि आप नीचे वाले डायग्राम में देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा क्या है भाई, ये सारे के सारे पोलन ग्रेन्स हैं अपने। अब जरा कुछ काम की बात कर लेते हैं। एपिडर्मिस का फंक्शन क्या होगा भाई, आउटर मोस्ट है, प्रोटेक्शन।
ओके, तो कोई दिक्कत नहीं है और यहाँ पे कुछ भी मुश्किल नहीं है। बात करते हैं एंडोथीसियम की। तो एंडोथीसियम के बारे में यार हर कोई ना निगलेक्ट कर देता है, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है। और वो क्या है कि एंडोथीसियम, ठीक है, इसके जो सेल्स होते हैं, इसको हम ब्लैक से मार्क कर देते हैं ताकि विजिबल हो जाए। इसके जो सेल्स हैं यहाँ पे प्रेजेंट होती है क्या, सेल्यूलोज की थिकनिंग्स। ओके, तो यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे अपनी आ गई एंडोथीसियम। इसके सेल्स के पास प्रेजेंट होती हैं सेल्यूलोज की फाइब्रस थिकनिंग्स, या कह सकते हैं सेल्यूलोज की थिकनिंग्स। अब होता क्या है कि भाई ये जो थिकनिंग्स हैं ये एब्जॉर्ब करती हैं क्या, वाटर, और वाटर एब्जॉर्ब करने की वजह से ये स्वेल कर जाती हैं, या कह सकते हैं फूल जाती हैं। और उस वजह से भाई एंथर की वो जो वॉल है, ये जो एंथर की वॉल है, इसके ऊपर प्रेशर पड़ता है, ठीक है। देखो यहाँ से फैलती जा रही है, फैलती जा रही है, कह सकते हैं बाहर की तरफ प्रेशर लगा रही है, यहाँ पे बीच में है, बाहर की तरफ प्रेशर लगा रही है, तो अल्टीमेटली बीच में से ब्रेक हो जाती है और जो पोलन ग्रेन्स होते हैं अंदर के उनको लिबरेट करने में हेल्प करती है। यानी कि इसके लिए एक टर्म दे रखा है एनसीईआरटी में, एंथर डाइसेंस, ठीक है। एंथर डाइसेंस मतलब कि एंथर को तोड़ना और जो अपने अंदर के पोलन ग्रेन्स होते हैं उनको बाहर निकालना। ओके, तो इसका फंक्शन क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे लिख देते हैं एंडोथीसियम। इसका फंक्शन क्या है, ये एंथर डाइसेंस में हेल्प करती है। इस पूरे पेज पे से एक क्वेश्चन आपकी क्विज में है, तो इसको ध्यान से देख लो। लास्ट वाली लेयर जो बची है उससे पहले मिडल लेयर, तो बेसिकली ये भी देखो मैकेनिकल सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है, यहाँ पे अपनी एपिडर्मिस सिंगल लेयर्ड होती है, S for single layered. Endothecium ये भी सिंगल लेयर्ड होती है, लेकिन मिडल लेयर देखो हमने लिखी हुई है कैसी है भाई, दो से तीन लेयर्स प्रेजेंट है उसमें। ओके, दूसरी बात टेपेटम जो होता है ये भी सिंगल लेयर्ड होता है। तो ये आपको याद रखना है कि पूरी एंथर वॉल में सिर्फ अपना मिडल लेयर जो है यही दो से तीन लेयर्स का बना होता है, बाकी सारे के सारे सिंगल लेयर्ड होते हैं। ओके, अब टेपेटम पे आ जाते हैं भाई, इसका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है और ये I guess सबको पता ही होगा। तो इसका फंक्शन क्या होता है, ये प्रोवाइड करता है नरिशमेंट, किसको, अपने डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स को या पोलन ग्रेन्स को। तो इसको कर देते हैं यहां से इरेज, रुक जाओ एक मिनट, क्योंकि इसका फंक्शन देखो भाई हमने वहां पे लिख दिया है और ये सब आपको एक्सप्लेन कर ही दिया है। तो टेपेटम का फंक्शन क्या है, इसका फंक्शन है भाई ये प्रोवाइड करता है न्यूट्रिशन। ओके, किसको, हमारे पोलेंस को। तो यहाँ पे हमने चार वॉल देख ली, उनके फंक्शन देख लिए और कैसा मतलब बेसिकली सिंगल लेयर्ड होती है, मल्टी लेयर्ड होती है, वो भी देख लिया। एक और इंपॉर्टेंट बात क्या है भाई टेपेटम की, इसके जो सेल्स होते हैं, यहाँ पे जो सेल्स होते हैं ये कह सकते हैं कि भाई मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, इनके अंदर एक से ज्यादा न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है। तो आपको ये याद कर लेना है मल्टी न्यूक्लिएट, ये मेरे ख्याल से एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है, दे रखा है तो देखो अच्छी बात है, तो ये मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं। ओके, चलो अब आते हैं भाई अपने नेक्स्ट डायग्राम पे।
देख लेते हैं नेक्स्ट डायग्राम कौन सा है, आ गया। चलो ये भी अपना डायग्राम जो है ये है किसका भाई, उसी चैप्टर का है। यहाँ पे पूरा दिखा रखा है कि जो अपना पोलन ग्रेन है उसका डेवलपमेंट कैसे होता है। ओके, तो यहाँ पे भी आपको ध्यान देना है। अपने ने एक हिंट दे दिया है भाई, पिछले वाली स्लाइड में से एक क्वेश्चन क्विज में था। अब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे सबसे पहले ये जो है अपना, ये सबसे पहले माइक्रोस्पोर है। माइक्रोस्पोर कौन होता है भाई, कि जैसे ही वो किससे निकल रहा है, एंथर से निकल रहा है, वो अभी माइक्रोस्पोर है, उसको हम पोलन ग्रेन नहीं कह सकते। ओके, अब माइक्रोस्पोर में डिविजन्स होती हैं, वो थोड़ा बड़ा होता है, बड़ा होता है तो देखो अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा बड़ा हुआ, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया है, वैक्यूल्स वगैरह आ गए हैं, तो आप इसको वैक्यूल्स लिख देते हैं। ओके, और यहाँ पे न्यूक्लियस वगैरह है, ये, ये न्यूक्लियस हो गया। अब आगे देखो, यहाँ पे इसका हो रहा है भाई डिवीजन, ठीक है, इसमें वैक्यूल जो है और बड़ा हो गया, यहाँ पे डिवीजन हो गया, और ये दिख रहा है जो ये जो स्ट्रक्चर है ये बना है क्या, स्पिंडल, स्पिंडल फाइबर बना है। स्पिंडल फाइबर आपको पता है जब सेल डिवाइड होते हैं है ना, तो क्या बनता है, स्पिंडल फाइबर बनाता है ना, कि भाई मेटाफेज के टाइम पे स्पिंडल फाइबर बनता है और वो अलग हो जाते हैं, अलग अलग पोल्स पे जाते हैं। तो यहाँ पे भी स्पिंडल फाइबर बना। अब हमें मिलते हैं दो सेल्स। अब ये मैंने दो सेल्स यहाँ पे क्यों दिखाए हैं, देखो एग्जाम में ना ये डायग्राम बना के दे देता है और पूछता है कि छोटा वाला सेल कौन सा है, उसकी जगह ए लिख देगा और बड़े वाले सेल की जगह बी लिख देगा। ओके, तो जो छोटा सेल होता है यहाँ पे, ये होता है अपना जनरेटिव सेल। ओके, छोटा वाला सेल कौन सा है भाई, जनरेटिव सेल। बड़ा वाला सेल जो है यहाँ पे ये है वेजिटेटिव सेल। तो कोई दिक्कत नहीं है, सबको पता होगा आई गेस। अगर इसके फंक्शन की बात करें तो वेजिटेटिव सेल जो होता है ये किसमें हेल्प करता है, ये हेल्प करता है पोलन ट्यूब बनाने में। ओके, और अगर हम बात करें किसकी, जनरेटिव सेल की, तो ये आगे जाके फिर से डिवाइड करता है, यानी कि अब ये फिर से डिवाइड करेगा। और अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएं यहाँ पे ऐसे, तो देखो ये हो गया एक अपना बड़ा वाला सेल, ठीक है, जनरेटिव सेल और दो सेल डिवाइड कर देगा और ये बना देता है क्या भाई, मेल गैमेट्स। तो हमें क्या मिल गए, मेल गैमेट्स भी मिल गए हैं। ओके, तो बेसिकली जनरेटिव सेल जो होता है भाई उसका काम क्या है, वो पार्टिसिपेट करता है फर्टिलाइजेशन में, मेल गैमेट्स बनाने में। ओके, चलो ये भी बहुत इजी था। आगे आते हैं नेक्स्ट पे। अब ये वाला डायग्राम भी सबको पता होगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी लेबलिंग स्टार्ट कर देते हैं फर्स्ट से। चलो यहाँ पे क्या होते हैं भाई, एंटीपोडल्स। ओके, तो ये हो गए अपने एंटीपोडल्स। कौन सा एंड होता है जहां पे एंटीपोडल्स प्रेजेंट होते हैं, तो ये होता है भाई चलाजल एंड। अब इससे आपको क्या पता लग गया कि फीमेल एम्ब्रियो सैक के अंदर अपने जो एंटीपोडल्स होते हैं वो चलाजल एंड की साइड प्रेजेंट होते हैं। ओके, अब यहाँ पे नीचे आ जाओ, चलाजल एंड के अपोजिट वाला एंड जो होता है उसका नाम क्या है भाई, तो ये होता है अपना माइक्रोपाइलर एंड।
ओके, और माइक्रोपाइलर एंड पे प्रेजेंट होता है एग अपरेटस, जिसके अंदर क्या क्या होता है भाई, ये दोनों है अपने सिनर्जिड्स, तो ये हो गया सिनर्जिड। ओके, इसको एस लगा देते हैं। और सिनर्जिड के बैक साइड पे देखो यहाँ पे प्रेजेंट है क्या, एग। ओके, और सिनर्जिड के बेस पे देखो यहाँ पे क्या प्रेजेंट है भाई, फिलीफॉर्म अपरेटस। ओके, तो ये तीनों सेल्स जो होते हैं ये मिलके क्या बना देते हैं, एग अपरेटस। अब एग्जाम में पूछ लेता है कि भाई एग अपरेटस के अंदर कौन-कौन से सेल्स प्रेजेंट होते हैं, तो भाई एग, सिनर्जिड और फिलीफॉर्म अपरेटस। फिलीफॉर्म अपरेटस का फंक्शन भी पूछ सकता है, इसका फंक्शन क्या है, तो भाई जो अपनी पोलन ट्यूब आ रही है स्टिग्मा से, उसको ये क्या करता है, उसको अपनी साइड अट्रैक्ट करता है। ओके, बहुत ईजी है, कुछ इसमें मुश्किल वाली बात नहीं है। सिनर्जिड्स जो हो गए, सिनर्जिड्स क्या करते हैं भाई, इनके थ्रू पोलन ट्यूब एंटर करती है। अब देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ, बहुत बारी पूछा गया है क्या कि पोलन ट्यूब किसके थ्रू एंटर करती है, तो सिनर्जिड्स के थ्रू। और जो ये वाला सिनर्जिड होता है, जैसे ही पोलन ट्यूब इसमें एंटर करती है, ये कर जाता है डिजनरेट, यानी कि खत्म हो जाता है। ओके, अब आते हैं इसके ऊपर वाले सेल पे, तो यहाँ पे आपको सेंटर में एक सेल दिख रहा है, इसको हम क्या कहते हैं भाई, इसको हम कहते हैं सेंट्रल सेल। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज क्या है, पूरे एम्ब्रियो सेक के अंदर सारे के सारे सेल्स कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, एक्सेप्ट दिस वन, यानी कि एक्सेप्ट सेंट्रल सेल। क्यों भाई? क्योंकि ये दो सेल के फ्यूजन से बना है, ठीक है, इसलिए कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है। अब इसका फंक्शन क्या है भाई, देखो एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे, वो है कि भाई सेंट्रल सेल ये फ्यूज करता है किसके साथ, मेल गैमेट के साथ, है ना, और ये क्या बनाता है, मेल गैमेट अपना हैप्लॉइड, और हमें मिलता है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस पीईएन, जो होगा कैसा, ट्रिप्लॉइड। तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है कि भाई प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो है वो कैसे बन रहा है। यहाँ पे देख लो भाई, ये अपना एग है, तो ये जब मेल गैमेट के साथ, हमने देखा था कि दो मेल गैमेट थे पीछे वाले डायग्राम में, तो जब उसके साथ फ्यूज करेगा तो ये दोनों मिलके बना देंगे क्या, जाइगोट और वी कैन से एम्ब्रियो। बात खत्म होती है यहाँ पे, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि यहाँ पे तीन न्यूक्लियस इन्वॉल्व हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं भाई, ट्रिपल फ्यूजन। सबको पता है भाई, नीट की तैयारी करी है तो इतना तो याद होना चाहिए। यह हो गया ट्रिपल फ्यूजन। यहाँ पे आपकी क्विक रिवीजन हो रही है डायग्राम की, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो यहाँ पे बताई जा रही हैं ये आपको पहले से पता होनी चाहिए और आप इसमें ना एकदम एक्सपर्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। चलो यहाँ पे इसको हम क्या कहते हैं, अब इसको हम क्या कहते हैं, जब मेल और एग फ्यूज करता है इसको हम कहते हैं सिनगैमी।
ओके, अब क्योंकि भाई यहाँ पे दो बारी फ्यूजन हो रहा है, एक बारी सेंट्रल सेल और मेल गैमेट का और मेल का और एग का, इसलिए इसको हम क्या कहते थे हैं, यहाँ पे हो रहा है डबल फर्टिलाइजेशन, दो बारी फर्टिलाइजेशन, जो कि करेक्टरिस्टिक फीचर है एंजियोस्पर्म्स का। एग्जाम में पूछा गया है कि भाई एंजियोस्पर्म का करेक्टरिस्टिक फीचर कौन सा होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा, डबल फर्टिलाइजेशन, और साथ ही साथ फ्लावर भी एंजियोस्पर्म का करेक्टरिस्टिक फीचर है, तो ऑप्शन ध्यान से आपको देखना पड़ेगा। ओके, आगे आते हैं। तो चलो भाई क्विज का टाइम हो चुका है, बहुत ही इजी से क्विज में क्वेश्चन डाले हैं। एक स्लाइड मैंने आपको पहले बता दी थी, उसमें से क्विज का क्वेश्चन है, और एक स्लाइड ये है जो पीछे गई है, इसमें से क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, टेपेटम जो होता है इज प्रोटेक्टिव, न्यूट्रिटिव, रिप्रोडक्टिव या गैमेटोफिटिक। जल्दी बताओ, बहुत ही इजी है यार, इतना मैंने चारों लेयर्स के बारे में इजी से बताया था सीक्वेंस वाइज कि भाई बाहर वाली क्या कर रही है, उसके अंदर वाली क्या है, मिडल लेयर का क्या है, फिर टेपेटम सबसे अंदर पोलन ग्रेन्स के सबसे पास, ठीक है, एकदम उसको अपनी बाहों में लिए खड़ी हुई है बेचारी, तो क्या करती है उसके साथ। नेक्स्ट पे आ जाओ, the central cell after triple fusion. तो सेंट्रल सेल जो होता है ट्रिपल फ्यूजन के बाद वो क्या करता है भाई, डीजनरेट कर जाता है, ठीक है, develop into an embryo, becomes primary endosperm cell या filled with reserve food material. तो ये तो बस अभी गए पीछे, इसके बारे में तो भाई मैंने बता ही दिया है। क्या होगा, बहुत ही इजी, फ्री के पॉइंट्स मिल रहे हैं यहाँ पे, हमारी क्लास में आपको फ्री के पॉइंट्स मिलेंगे, चाहे कहीं पे मिले ना मिले। हो गया मार्क, चलो टाइम खत्म, आंसर देख लेते हैं भाई पहले वाले का, ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। टेपेटम कैसा होता है, न्यूट्रिटिव होता है, चारों लेयर्स के बारे में बता दिया था, ठीक है। सेंट्रल सेल भाई कैसा होता है, क्या बन जाता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल, और we can say primary endosperm nucleus, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो सेकंड भी इजी था। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट डायग्राम पे। ये देखो भाई, ये हो गया अपने ओव्यूल का डायग्राम, और आपको पता है कि भाई ये वाला डायग्राम भी जो होता है ये इंपॉर्टेंट होता है। ओके, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम नीचे वाले पोर्शन से स्टार्ट कर लेते हैं। ये जो ओव्यूल का बेसल पोर्शन होता है, इसको हमने पीछे भी बताया था, इसको हम कहते हैं चैलेजल। तो ये हो गया चैलेजल एंड, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट देखो ये वाला पोर्शन है, ये तो अपना क्या है, ये है एम्ब्रियोसेक। ओके भाई, ओव्यूल के अंदर ही तो एम्ब्रियोसेक बनता है, ऐसे थोड़ी ना कहीं पे भी एम्ब्रियोसेक बन जाता है, ओव्यूल के अंदर बनता है एम्ब्रियोसेक। ओके, फिर यहाँ पे देखो ये जो पोर्शन होता है ये अपना कौन सा होता है भाई, ये है न्यूसेलर टिश्यू। तो न्यूसेलर टिश्यू ये क्या करता है, ये प्रोवाइड करता है क्या भाई, न्यूट्रिशन, किसको, अपने डेवलपिंग एम्ब्रियोसेक को। अब उसके बाहर वाली, अब यहाँ पे देखो ओव्यूल के पास ना दो कवरिंग्स होती हैं बेसिकली, दो इंटेग्यूमेंट्स। कवरिंग को क्या बोलते हैं यहाँ पे, इंटेग्यूमेंट्स कहते हैं। तो ये इसकी आउटर इंटेग्यूमेंट हो गई ओके, सॉरी ये इनर वाली हो गई और ये हो गई अपनी आउटर। इसको नीचे वाले को हम कर देते हैं इनर। ओके, एक मिनट, बस हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। ये आ गया यहाँ पे इनर। क्लियर है? ये दोनों क्या हैं? इंटेग्यूमेंट्स हैं। और ये इंटेग्यूमेंट्स जो होती हैं आगे जाके बनाती हैं क्या भाई? सीड कोट। तो जो भी चीजें आपको दिमाग में नहीं आ रही होंगी वो यहाँ पे आई गेस रिवाइज हो रही होंगी। और अगर बात करें इस पूरे ओव्यूल की तो ये आगे जाके क्या बन जाता है? ये बन जाता है सीड। अब चला चल के एकदम अपोजिट वाला एंड कौन सा होता है भाई? ये वाला क्या है? माइक्रो पाइल। ठीक है, यहाँ पे अब दो काम होते हैं। दो काम कौन कौन से हैं? एक काम तो आपको पता ही होगा, बहुत ईजी है, पोलन ट्यूब यहाँ से एंटर करती है। दूसरा काम क्या है भाई? सीड जर्मिनेशन के टाइम पे वाटर और O2 भी यहीं से एंटर करता है। ये भी आपको याद रखना है। सिर्फ एक काम नहीं होता कि भाई पोलन ट्यूब एंटर कर गई, सीड जर्मिनेशन के टाइम पे वाटर और O2 भी यहां से ऐड करेगा। ओके, अब आ जाते हैं अपने इस वाले स्ट्रक्चर पे, इस वाले पोर्शन पे। ये होता है अपना क्या? फ्यूनिकल। फ्यूनिकल। ओके, ये वो स्टॉक है, ये एफ है, इसको पी मत समझ लेना, एफ है। तो ये वो स्टॉक है जिससे अपना ओव्यूल ओवरी से अटैच्ड होता है। तो फ्यूनिकल जो होता है भाई, ये ओवरी से ओव्यूल को क्या करवाता है? अटैच करवाता है। सिंपल। और एक ये आपको बीच में एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, बीच में एकदम ये वाला पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, ये रिज होता है, बेसिकली रिज लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसको हम कहते हैं हाइलम। तो ये यहाँ पे ये आ गया अपना हाइलम। लेबलिंग होती है इस डायग्राम की कंप्लीट, और जो इससे एसोसिएटेड फंक्शंस थे वो भी हमने देख लिए हैं। ओके, चलो आगे आ जाओ। देखो अब एग्जाम में पूछता है, ये तो आपने जरूर देखा ही होगा प्रीवियस ईयर में, एग्जाम में पूछता है कि अपने ओव्यूल्स जो हैं अगर उसका शेप ऐसा हो तो क्या होता है, ऐसा हो तो क्या होता है। एक बार क्विक रिवीजन ले लेते हैं। अगर ओव्यूल अपना पूरा स्ट्रेट हो, यहाँ पे देखो सारी चीजें, यानी कि फ्यूनिकल, चैलेजल, एम्ब्रियो और माइक्रोपाइल सब एकदम स्ट्रेट लाइन में प्रेजेंट हो, तो वो वाली कंडीशन जो होती है अपनी, उसको हम क्या कहते हैं भाई? उसको हम कहते हैं ऑर्थोट्रोपस। तो ये आपको याद रखना है। सब देखो एकदम स्ट्रेट लाइन में है, ठीक है, तो ये भी आपको एकदम क्विक रिवीजन हो रहा है। अगर पूरा 180 डिग्री, यहाँ पे क्या हो रखा है भाई, यहाँ पे 180 डिग्री अपना रोटेटेड है, तो ये 180 डिग्री पूरा रोटेटेड है। इस कंडीशन में इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं भाई एनाट्रोपस। ओके, तो यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है। अब क्या दिया है तो आएगा क्विज में, एक बार क्या दिया तो आएगा। चलो आगे देखो एम्फीट्रोपस में। एम्फीट्रोपस में क्या होता है भाई, यहाँ पे अपना जो ओव्यूल होता है वो होता है हॉर्सशू शेप्ड। कैसा? एक मिनट रुक जाते हैं, पेन ले आते हैं भाई, मार्कर चल गया था। तो ये होता है हॉर्स शू शेप्ड, ठीक है, घोड़े की जो नाल होती है उसकी तरह इसकी शेप होती है, आप जैसे कि देख सकते हैं कुछ इस तरीके की शेप है। और इसको कैसे याद रख सकते हैं भाई, यहाँ पे अपना ओव्यूल जो है वो तो पूरा कर्व है ही है, साथ में देखो एम्ब्रियोसैक जो है ये भी कर्व्ड है। ओके, ये क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे कैम्फिलोट्रोपस में, कैम्फिलोट्रोपस में देखेंगे तो ये भी भाई यहाँ पे ओव्यूल कर्व्ड है, लेकिन एम्ब्रियोसैक जो है ये स्ट्रेट है अपना, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं ये एम्फीट्रोपस को और कैम्फिलोट्रोपस को एक दूसरे से अलग करती हैं। ओके, अब नेक्स्ट यहाँ पे देखो भाई हेमिट्रोपस। हेमिट्रोपस का एक बहुत ही अच्छा याद करने का तरीका है, ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है, बात खत्म। और लास्ट है यहाँ पे सर्सिनोट्रोपस, तो ये पूरा कितना भाई 360 डिग्री पूरा घूम जाता है। यहाँ पे एनाट्रोपस में 180 डिग्री था, सर्सिनोट्रोपस में क्या हो गया भाई पूरा 360 डिग्री घूम गया है। ओके, आप देखो कि इसका ऊपर वाला जो पोर्शन है ये फ्यूनिकल से, ये क्या है भाई, ये फ्यूनिकल है, तो फ्यूनिकल से पूरा कवर हो चुका है। ओके, अब आगे चलते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं भाई, यहाँ पे अपने डाइकॉट और मोनोकॉट एम्ब्रियोज डाल दिए हमने, तो ये बहुत ही ईजी है। सबसे पहले तो यहाँ पे क्या है, ये, ये हो गया अपना रूट कैप। ओके, उसके ऊपर क्या हो जाएगा भाई, रेडिकल, ये हो गया अपना रेडिकल। ओके, जो क्या बनाता है, रूट बनाता है। यहाँ पे आ जाते हैं, ये है अपना प्लम्ब्यूल, जो क्या बनाता है भाई, शूट एप, शूट एपेक्स। ओके, और ये दोनों आपको जो स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं बड़े बड़े, ये क्या है, कॉटिलिडन्स हैं। अब क्योंकि यहाँ पे दो कॉटिलिडन, कॉटिलिडन्स हैं, यानी कि डाइकॉट है। ओके, और ये जो बीच वाला पोर्शन है ये अपना एम्ब्रियोनल एक्सेस। बात होती है यहाँ पे खत्म। सोचो इतना इजी डायग्राम एग्जाम में आ रहा है, और अगर आप ये भी सही करके नहीं आते तो फिर कुछ फायदा नहीं है देखो पढ़ने का, ठीक है, क्योंकि बहुत ही ईजी चीजें हैं और ये सब चीजें ना आपको ध्यान में होनी चाहिए। चलो आगे आ जाते हैं, यहाँ पे अपना मोनोकॉट आ गया। ओके, अब मोनोकॉट में सिर्फ एक ही कॉटिलिडन होगा, तो ये वाला जो पोर्शन है ये अपना मोनोकॉट का क्या है, कॉटिलिडन है। अब इसके कॉटिलिडन को स्पेशली नाम दे रखा है, वो क्या है भाई, स्क्यूटेलम। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्क्यूटेलम। ओके, अब दूसरा कॉटिलिडन जो होता है यहाँ पे, क्योंकि वो रिड्यूस्ड हो गया है और हमेशा उस वाले पोर्शन को इग्नोर कर दिया जाता है, तो यहाँ पे देखो ये रहा रिड्यूस्ड कॉटिलिडन, इसको हम कहते हैं क्या, एपीब्लास्ट। और ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भाई जो रिड्यूस्ड कॉटिलिडन है उसको हम क्या कहते हैं। इस वाली स्लाइड से पीछे क्वेश्चन है तो ध्यान से देखने हैं सारे लेबल्स। ओके, चलो अब यहाँ पे जो है भाई ये, ये अपना बेसिकली क्या है, इसको रेड से मार्क करते हैं हम अपने, तो ये है कॉलियोप्टाइल।
कॉलियोपेटाइल क्या होती है भाई? ये एक प्रोटेक्टिव शीथ है जो शूट एपेक्स को, ये रहा अपना यहाँ पे शूट एपेक्स, ओके, तो शूट एपेक्स को प्रोटेक्ट करती है फ्रॉम एनी मैकेनिकल इंजरी। तो क्या है भाई? शीथ है, एक प्रोटेक्टिव शीथ है। अब ऐसे ही शीथ अपने, अ, रूट एपेक्स के पास भी होनी चाहिए, यानी कि रेडिकल के पास। देखो ये रहा अपना यहाँ पे रेडिकल, ओके, और रेडिकल के नीचे क्या प्रेजेंट होता है भाई? रेडिकल के नीचे प्रेजेंट होता है रूट कैप। तो यहाँ पे ये आ जाता है अपना रूट कैप, और सबसे लास्ट में अब इनके ऊपर ये जो प्रेजेंट होता है दिस इज कॉलियोराइजा, ये हो गया कॉलियोराइजा। ये भी क्या है भाई? प्रोटेक्टिव शीथ है, लेकिन ये किसका है? ये है अपने रेडिकल का। ओके, तो यहाँ पे भी चीजें क्लियर हैं। स्क्यूटेलम क्या था भाई अपना? सिंगल कॉटिलेडन जो प्रेजेंट होता है उसका नाम रख दिया यहाँ पे स्क्यूटेलम, और रिड्यूस वाले का नाम क्या है? एपिब्लास्ट। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट डायग्राम पे। तो यहाँ पे भाई हमने ह्यूमन स्पर्म का डायग्राम लगाया है। एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो डायग्राम है इसमें एक्रोसोम कौन सा है, ठीक है, क्या पार्ट है, कौन सा हेड है, क्या है चीजें, तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो पूरा पोर्शन है दिस इज आवर हेड, पूरा क्या है भाई? ये हेड है। ओके, सबसे ऊपर यहाँ पे ये आ गया प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तो ये हो गया plasma membrane. Okay, next level जो भाई यहाँ पे है वो है देखो ये वाला पोर्शन, ये जो होता है ये है भाई एक्रोसोम। इसके अंदर प्रेजेंट होती है एंजाइम्स, इसमें प्रेजेंट होती है क्या भाई? एंजाइम्स, जो एग की मेम्ब्रेन को क्या करती हैं? डिसॉल्व करती हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि भाई एक्रोसोम का क्या फंक्शन है, तो वो एग की जो मेम्ब्रेन्स होती हैं उनको क्या करता है भाई? डिसॉल्व करता है। ओके, यहाँ पे अपना प्रेजेंट होता है पूरा क्या? डीएनए प्रेजेंट होता है। ओके, अब यहाँ पे देखो भाई नेक्स्ट आपको एकदम बीच में दिख रहा है, किसके बीच में? हेड के बीच में, और ये जो पोर्शन है ये होता है अपना क्या? मिडल पीस, यहाँ पे इसको हम कहते हैं मिडल पीस। तो इन दोनों के बीच में क्या प्रेजेंट है? सेंट्रियोल प्रेजेंट है, इसको हम कहते हैं सेंट्रियोल। ठीक है, ये किसमें हेल्प करता है? देखो अब होता क्या है कि भाई एक्रोसोम जो है उसने तो पूरा एग का मेम्ब्रेन डिसॉल्व कर दिया, तो अब ये वाला जो पोर्शन है ये हो जाता है गायब। ठीक है, और सिर्फ इतना पोर्शन जो है बेसिकली एग में एंटर करता है, और जो सेंट्रियोल होता है वो यहाँ से अपने स्पर्म को हटा देता है। क्योंकि इसका काम क्या है, मिडल पीस का काम देखो क्या है, इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये सारे जो हैं ये हैं माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया आपको पता है कि भाई वहां पे होता है एरोबिक रेस्पिरेशन, वो प्रोवाइड करता है क्या? एनर्जी। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है भाई ये बना रहा है एटीपी, और उस एटीपी को जो अपनी टेल है जो अपनी टेल है ये यूज करती है और स्पर्म को मूव करने में टुवर्ड्स एग हेल्प करती है। ओके, तो आपको ये चीज याद रखनी है कि इसका काम क्या है भाई, इसका काम ये है कि माइटोकॉन्ड्रिया जो है, मतलब अपना माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी बना रहा है, टेल उसको यूज करके आगे भेजे। अब इसका तो क्योंकि भाई यहाँ पे डीएनए जो डीएनए जो अपना प्रेजेंट है वो सिर्फ इतने पोर्शन में, तो इस वाले पोर्शन का क्या काम है, इसने अपना मेम्ब्रेन डिसॉल्व कर दिया, ये वाला पोर्शन जो बचा है, ठीक है, ये अपना एग में जाएगा क्योंकि इसके अंदर डीएनए। तो सेंट्रियोल जो है बेसिकली इस वाले पोर्शन को इससे तो अलग कर देता है। दूसरा बात क्या है कि ये आगे जो डीएनए का रेप्लिकेशन होता है उसमें भी हेल्प करता है, यानी कि डीएनए की जो डिवीजन होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है, या कह सकते हैं फ्यूजन जो होता है किसके साथ, एग के डीएनए के साथ, उसमें हेल्प करता है। ओके, चलो भाई आगे आ जाते हैं। अब फिर से यहाँ पे अपना आ रहा है, अपने अपने एक डायग्राम डाला था यार, चलो कोई नहीं, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। चलो क्विज देख लेते हैं भाई। तो पहली क्विज का ये रहा क्वेश्चन अपना, स्क्यूटेलम जो होता है, स्क्यूटेलम जो है भाई इसका हमें बताना है करेक्ट आंसर। तो ये क्या है, सिंगल कॉटिलिडन है, ओके, रेडिकल शीथ है, प्लम्यूल है, या कॉटिलिडन है डाइकॉट्स। तो स्क्यूटेलम के बारे में बताना है, स्क्यूटेलम क्या होता है। बहुत ही इजी, तुम्हें हिंट दे दी थी पूरी की पूरी, है। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। यहाँ पे पूछा है कि भाई हॉर्सशू शेप्ड एम्ब्रियोसैक जो है अपना वो कौन सा होता है। हॉर्सशू शेप्ड, स्पेशल फोकस, मैंने कहा था कि उसका भाई जो एम्ब्रियो है वो भी कर्व्ड रहता है, इस वाले कोने में था, ठीक है। कौन सा था भाई, एम्फीट्रोपस, सर्सिनोट्रोपस, कैम्फिलोट्रोपस या एनाट्रोपस, जल्दी बताओ, बहुत ही इजी है। चलो अब इसका आंसर देख लेते हैं। तो जो स्क्यूटेलम जो था अपना वो था भाई सिंगल कॉटिलिडन, किसके अंदर, मोनोकॉट्स के अंदर। तो ये हो गया अपना single cotyledon in monocots. Radicle की जो शीथ थी भाई मोनोकॉट के अंदर, उसको हमने क्या बोल दिया था, उसको हमने बोला था कॉलियोराइजा। ओके, अब यहाँ पे क्या है भाई, कॉटिलिडन इन डाइकॉट्स, क्योंकि डाइकॉट्स में दोनों कॉटिलिडन थे इसलिए उनका कोई नाम रखना जरूरी नहीं था। ओके, अगर देखो यार यहाँ पे ये दो रखा होता क्या कि भाई जो मोनोकॉट के अंदर रिड्यूस्ड कॉटिलिडन होता है, तो आंसर क्या होता, जल्दी से कमेंट में लिख दो आंसर क्या होता उस टाइम, एपिब्लास्ट होता। ओके, अब यहाँ पे देखो सी प्लम्यूल की कवरिंग, तो बात करें अगर हम प्लम्यूल की कवरिंग की तो उसका नाम क्या था, इसको हम लिख देते हैं यार ऊपर कॉलियोप्टाइल।
कमर में दर्द हो गया यार क्लास लेते लेते, झुकते झुकते, ठीक है, इसलिए हमने ऊपर लिख दिया है कॉलियोप्टाइल। अब लास्ट यहाँ पे दे रखा है कॉटिलिडन इन डाइकॉट्स, तो उनमें तो कोई नाम वगैरह होता ही नहीं है। आते हैं इसके पीछे वाले क्वेश्चन पे, यहाँ पे अच्छा आगे वाला था, तो यहाँ पे पूछा कि भाई हॉर्सशू शेप्ड एम्ब्रियोसेक जो होता है ये किसके अंदर प्रोड्यूस होता है। ओके, सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है हमें एम्फीट्रोफस। बात करें अगर हम एम्फीट्रोफस की, तो एम्फीट्रोफस के अंदर मैंने आपको बताया था कि भाई यहाँ पे अपने जो बेसिकली ओव्यूल है, आप ऐसे डायग्राम में देखो वरना यहाँ पे ना कंफ्यूजन हो जाएगी। आ जाओ डायग्राम पे, ये रहा डायग्राम। ओके, तो ये देखो ये जो एम्फीट्रोफस है, यहाँ पे हमने बताया था कि जो अपना ओव्यूल है वो भी कर्व्ड रहता है और जो एम्ब्रोसेक है वो भी कर्व्ड रहता है, ठीक है। अब इसको याद कैसे करना है वो हम देखते हैं। इसको याद कैसे करना है, क्योंकि मे बी इन सब चीजों में ना देखो एम्फी में और कैम्फिलो में ना बच्चे को हमेशा कंफ्यूजन होती है, तो याद कैसे रखेंगे, amphi, A M P H I, amphi. Amphi में अपना क्या आ रहा है भाई, एच आ रहा है। एम्फी में क्या आ रहा है, एच आ रहा है। और हॉर्स में भी क्या आता है, एच आता है। अब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे कैम्फिलोट्रॉफस, यहाँ पे कहीं एच आ रहा है? मुझे बिल्कुल नहीं आ रहा। That means कि यहाँ पे अपना जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ओके, लेकिन आपको यहाँ पे भी ये भी याद रखना है। तो अब देखो मैंने तो ये आपको बस हॉर्सशू याद करने का मतलब बता, मतलब बेसिकली हॉर्सशू याद करने का तरीका बता दिया। एग्जाम में ये जो अपना कैम्फिलोट्रॉपस है इसकी आने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, क्योंकि भाई यहाँ पे ये ज्यादा फोकस करते हैं। ओके, क्योंकि यहाँ पे जो अपना बेसिकली एम्ब्रोसेक है वो कर्व्ड होता है, तो उसकी एक यूनिक शेप बन रही है। ऊपर से ये जो केस है ये भी रेयर है, इसलिए एग्जाम में उसके बारे में पूछा जाता है। ओके, तो एक तो एम्फी, एक तो ये एम्फी वाला और एक ये हेमी। ठीक है, हेमी में क्या पूछ सकता है कि भाई देखो डायरेक्टली कि हेमीट्रोपस पूछ लेगा और उसके बाद पूछ लेगा कि इसके अंदर एंगल कितना होता है, किसके बीच में, ये जो अपना बेसिकली कह सकते हैं ओव्यूल के बीच में और फ्यूनिकल के बीच में, ये क्या है, फ्यूनिकल है। ओके, तो यहाँ पे आपसे क्या पूछ सकता है कि ओव्यूल के बीच में और फ्यूनिकल के बीच में एंगल कितना है। तो ये सारी चीजें जो हैं भैया आपको याद रखनी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, हार्ट का डायग्राम हमने यहाँ पे इंसर्ट करा था, लेकिन due to some technical error वो नहीं आ रहा है। ओके, तो अभी फिलहाल आज की क्लास में इतना ही कर लेते हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास में देखो बस डायग्राम्स की जो है अपनी एक क्लास और बची है, उसके अंदर एक तो हार्ट का डायग्राम, क्योंकि वो अपने ने इलेवेंथ क्लास में डिस्कस नहीं किया था, मुझे याद था तो मैंने इसमें आज लगाया था, लेकिन वो आ नहीं रहा यार। ओके, तो हार्ट का डायग्राम हो गया और ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम के तीन चार इंपॉर्टेंट डायग्राम्स है, जैसे कि आपको पता है एक तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको डिस्कस कर लेंगे, और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम जो है उसको डिस्कस कर लेंगे, और पेडिग्री एनालिसिस भाई जो अपने जेनेटिक्स के अंदर पेडिग्री एनालिसिस हैं जिनमें बच्चों को बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो पेडिग्री एनालिसिस से जो भी रिलेटेड प्रॉब्लम होगी कल पूरी की पूरी सॉल्व कर दी जाएगी। तो आपको ये चीज याद रखनी है कि कल पेडिग्री एनालिसिस होने वाला है। एग्जाम में पेडिग्री एनालिसिस का क्वेश्चन आता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ठीक है। पूछ लेते हैं कि भाई इस जनरेशन में ये डिसीज है तो नेक्स्ट जनरेशन में कौन सी होगी, तो आप उसको पेडिग्री एनालिसिस बना करके बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो वो हम कवर करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं आपसे आप कल। ओके, अब टाइम टेबल वगैरह देख लेते हैं। टाइम टेबल बेसिकली हमने यहाँ पे लगाया नहीं है, लेकिन आपको बता देते हैं। चलो टाइम टेबल ऐसे ही बता देते हैं। आपकी क्लास जो है सुबह बेसिकली आठ से, आपकी जो क्लास है वो हो रही है सुबह आठ से बारह, मैथ्स की, ठीक है, केमिस्ट्री की, फिजिक्स की, बायो की। और उसके बाद होती है भाई ये डेली हो रही है, ये आपकी क्लास डेली हो रही है। ओके, फिर आपकी होती है इसके बाद कॉन्टिन्यूस में इंग्लिश की, और ये होती है आपकी ऑल्टरनेट डेज पे, मंडे, वेडनेसडे, ओके, और फिर अपना यहाँ पे हो जाएगा फ्राइडे। तो तीन दिन आप इंग्लिश पढ़िए, बाकी अपनी मैथ्स पढ़िए, बिल्कुल फ्री का कोर्स चल रहा है, मस्त मजे लो और फायदा उठा लो पूरा एकदम। ओके, चलो बाय बाय। नेक्स्ट क्लास यार अपनी उसकी हो रही है अभी, अब से आपको बस पंद्रह मिनट के बाद ही मिल रहे हैं। नेक्स्ट क्लास अपनी डीएनए की है और उसमें हम थ्योरीज कवर करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं और एकदम बढ़िया सी प्रेजेंटेशन बनाई है, मजा आ जाएगा स्वाद एकदम। चलो आते हैं पंद्रह मिनट बाद फिर से, ठीक है, बाय बाय, एक साथ गुड नाइट करेंगे।